जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। समय कितना बलवान होता है ये आपको आजकल हर कभी किसी भी एग्जाम्पल के तौर पर देखने को मिल सकता है। उस IPL की जिसकी हम लोग तारीफ़ करते नहीं थकते थे कि भैया इस IPL ने हमें इतने विश्व स्तरीय खिलाड़ी दिए हैं, या यूँ कह लें कि हमारे भारतीय खिलाड़ियों को जो कि डोमेस्टिक सर्किट खेलते थे उन लोगों को एक इंटरनेशनल एक्सपोजर दिया है, बड़े खिलाड़ियों के साथ उठने बैठने का मौका दिया है। वो मौका दिया है कि भाई ये लोग बाहर के खिलाड़ियों से सीख सकें। और कई सारे एग्जाम्पल भी हैं हमारे सामने, मतलब म-, जसप्रीत बुमराह जिसमें कि सबसे लेटेस्ट एग्जाम्पल हैं, आप ईशान किशन की इसमें बात कर सकते हैं, हार्दिक पांड्या, ये सभी लोग कहीं ना कहीं IPL के कारण ही उभर कर सामने आए। लेकिन इस विश्व कप में भारत की जो ये लगातार दो हार हुई हैं, खासतौर पर पाकिस्तान वाली, उनके सभी के बाद से IPL को लेकर एक बार फिर से सवाल उठ गया है कि क्या ये IPL इतना ज़रूरी है कि हम मतलब खिलाड़ियों की जो फिटनेस है उसको भी नज़रअंदाज कर दें इसके पीछे। जसप्रीत बुमराह ने जो अभी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करी है New Zealand के मैच के बाद, उसके बाद उन्होंने इसमें जिक्र भी किया कि भाई पिछले छः महीनों से लगातार बबल में रहना आसान नहीं होता, परिवार से दूर रहना आसान नहीं होता, और फिर कहीं ना कहीं इसका असर खेल के ऊपर भी पड़ता है, फोकस लूज़ करते हैं। तो ये कहीं ना कहीं इशारा है कि टीम के अंदर क्या कुछ चल रहा है, टीम की साइकी कैसी है। क्योंकि आप मेंटोर के रूप में धोनी को ला सकते हैं, लेकिन धोनी लोगों के दिमाग में घुस के उनको वो फ्रेशनेस नहीं दे सकते जिस फ्रेशनेस की उनको ज़रूरत है। रवि शास्त्री का बतौर कोच ये आखिरी टूर्नामेंट है, बतौर कप्तान टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में Virat Kohli के ये आखिरी टूर्नामेंट चल रहा है, इसके बाद के मैच का पता नहीं, मतलब पता नहीं क्या कैप्टन होंगे ही नहीं वो। तो ऐसे में ये टूर्नामेंट कई लिहाज से काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो गया था, लेकिन जिस अप्रोच के साथ टीम India ने खेला है वो अप्रोच लोगों को पसंद नहीं आया। मतलब लोग कह रहे हैं कि आप इनसे ऐड करा लो, टैटू बनवा लो, ज्ञान पिलवा लो, लेकिन बस खेलना नहीं कर सकते ये, मतलब अच्छे से खेलेंगे नहीं, बाकी सब कर लेंगे। IPL में करोड़ों रुपए कमाएंगे, IPL में हारेंगे तो दुख भी जताएंगे, लेकिन यहाँ देखो, मतलब पाकिस्तान के फैंस अगर फिर इस बात के ऊपर indian टीम की खिल्ली उड़ाएं तो आप उनको क्या जस्टिफिकेशन दोगे? मतलब यहाँ पे indian पब्लिक ये तक कह रही है कि भाई ये सब हुआ है Virat Kohli और उसकी टीम के एरोगेंस के कारण, ओवर कॉन्फिडेंस के कारण। अभी इस मतलब एक पनौती, विराट, बैन IPL, ये तीन तो मैं आपको मुख्य हैशटैग बता रहा हूँ, कॉन्ग्रेचुलेशंस India चार, इस तरह के कई सारे हैशटैग्स हैं जो कि ट्रेंड कर रहे हैं और सभी में अच्छे खासे ट्वीट्स हैं। तो आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भाई पब्लिक बिल्कुल भी खुश नहीं है। तो भाई हम ज़रा समझते हैं कि IPL को बैन करना क्या कोई सॉल्यूशन है या IPL के कारण ही ये सब चीज़ें हो रही हैं। एंड इसके अलावा कुछ एक ट्वीट्स की तरफ भी देखेंगे जो कि लोग कर रहे हैं। तो जब मैच देखकर फैंस बाहर निकल रहे थे तभी एक रिपोर्टर ने कुछ फैंस सवाल पूछना चाहा, तो उनमें से एक ये भाई साहब निकलकर सामने आए और जिस तरह से इन्होंने टीम India की मौजूदा कंडीशन के बारे में बताया वो आपको ज़रूर सुनना चाहिए।
Something to learn from today. This is what happens when you become arrogant. First of all, BCCI. Second is our IPL. BCCI and IPL. Calm down. You're not the god. This is reality. You're not playing for IPL. You're playing for your country, yeah?
It's so important. Put it in your mind. You can be the richest board in the world. You are playing for your country. On the pitch, you have to show. Bullshit this is.
इन भाई साहब ने जो भी कुछ बातें कही हैं वो एक एक सही बात है, हर एक जगह पर फिट बैठती हुई बात है और यही मौजूदा कंडीशन इस समय सभी लोगों को फील भी हो रही है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में रविवार को ग्रुप बी में भारत और New Zealand दुबई में आमने सामने थे, जहां New Zealand ने भारत को आसानी से आठ विकेट से हरा दिया। New Zealand के सामने जीत के लिए 111 रनों का लक्ष्य था, जो उसने चौदह दशमलव तीन ओवर में ही दो विकेट खोकर हासिल कर लिया। New Zealand के डेरल मिशेल अड़तालीस और केन विलियमसन तिरतालीस, तैंतीस रन बनाकर नाबाद रहे। सबसे रोचक बात तो यह है कि भारत ने दो मैच खेल लिए हैं। भारत की बॉलिंग लाइनअप, जिसकी तारीफ ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के दौरों पर काफ़ी खूब हुई थी, ये वही बॉलिंग लाइनअप है। और आपको मैं बता दूं कि ये दो मैचेस जो कि वर्ल्ड कप में हुए हैं, मात्र दो विकेट ले पाए। मतलब पाकिस्तान के खिलाफ तो कोई विकेट ही नहीं ले पाए थे और New Zealand के खिलाफ दो विकेट लिए। इससे पहले टॉस हारकर पहले बल्लेबाजी करते हुए भारत ने बीस ओवर में सात विकेट पर एक सौ दस रन बनाए। जब इतने महत्वपूर्ण मैच में के एल राहुल, रोहित शर्मा, Virat Kohli, हार्दिक पंड्या के अलावा ऋषभ पंत जैसे बल्लेबाजों के होते स्कोरबोर्ड पर इतने कम रन हो, तो भला गेंदबाज कैसे भी हों मैच को कैसे बचा पाते। भारत और New Zealand ये दोनों ही टीमें अपना पहला मैच पाकिस्तान से हार गई थीं। इन दोनों टीमों को हराकर पाकिस्तान ने वाहवाही लूटी, लेकिन भारत को हराकर New Zealand ने राहत की सांस ली। इसी के साथ दूसरी ओर अब भारत के सेमीफाइनल में पहुंचने की राह जो है वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो चुकी है। क्रिकेट समीक्षक विजय लोकपल्ली कहते हैं कि पहले पाकिस्तान और New Zealand से हारने के बाद भारतीय टीम सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए अगर मगर मतलब इफ एंड बट वाली कंडीशन में पहुंच चुकी है। अगर भारत अपने बचे हुए सभी मैच जीत भी जाता है, मतलब अफगानिस्तान New Zealand को हरा देता है और भारत का रन रेट ठीक होता है, तब वो सेमीफाइनल में जगह बना पाएगा और इस इफ एंड बट वाली कंडीशन में अधिकतर भारत फंस ही जाता है। मतलब अब कंडीशन ये आ गई है कि भारत जो है वो अफगानिस्तान के ऊपर डिपेंडेंट है। फिलहाल भारत अपने ग्रुप में पांचवें नंबर पर है। पहले स्थान पर पाकिस्तान, दूसरे पर अफगानिस्तान है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान ने तीन तीन मैच खेले हैं, जिनमें से पाकिस्तान ने तीन और अफगानिस्तान ने दो मैच जीते हैं। तीसरे स्थान पर New Zealand है, जिसे एक मैच में जीत और एक में हार मिली है। मतलब आपको समझना पड़ेगा कि इस रविवार को खेले गए मैच में New Zealand के कप्तान केन विलियमसन ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया। उनके गेंदबाजों ने कप्तान के निर्णय को तब सही साबित कर दिया जब दसवें ओवर में भारत का स्कोर तीन विकेट पर अड़तालीस रन था। ऐसा लग रहा था कि वनडे मैच चल रहा है और थोड़ा और स्लो होता तो शायद टेस्ट मैच भी लग जाता। भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ दस विकेट से हारने के बाद New Zealand के खिलाफ अपनी टीम में दो परिवर्तन किए। सूर्य कुमार यादव की जगह पर ईशान किशन और भुवनेश्वर कुमार की जगह पर शार्दुल ठाकुर को टीम में जगह मिली। भारत ने बल्लेबाजी की शुरुआत के एल राहुल और ईशान किशन के साथ करी, मतलब रोहित शर्मा को फर्स्ट डाउन भेजा गया। New Zealand के लिए पारी का पहला ओवर ट्रेंट बोल्ट ने किया और केवल एक रन देकर दिखाया कि इस विकेट पर New Zealand के आक्रमण का सामना करना आसान नहीं होगा। इस आशंका को सच होने में अधिक समय नहीं लगा। तीसरे ओवर में ही ईशान किशन केवल चार रन बनाकर ट्रेंट बोल्ट की गेंद पर डेरेल मिशेल को कैच दे बैठे, तब भारत का स्कोर ग्यारह रन ही था।
ईशान की जगह पर रोहित शर्मा ने ली। उन्हें एक आसान जीवनदान भी मिला, मतलब इतने कम स्कोर तो वैसे ही बनाया और उसमें भी एक जीवनदान मिल गया। और जीवनदान भी मिला जब एडम मिल्स ने उनका कैच स्क्वायर लेग पर छोड़ दिया। इसके बावजूद रोहित शर्मा इसका लाभ नहीं उठा सके। उन्होंने चौदह गेंदों का सामना करने के बाद इतने ही रन बनाए। वैसे इससे पहले सलामी बल्लेबाज के एल राहुल तीन चौकों की मदद से अठारह रन बनाकर टिम साउदी की गेंद पर डैरल निकिल मिशेल को कैच थमाकर लौट चुके थे। तब भारत का स्कोर मात्र पच्चीस रन था। अब स्कोर में पांच ही रन जुड़े थे कि रोहित शर्मा भी सोढ़ी की गेंद पर मार्टिन गुप्टिल को कैच दे बैठे हों, जैसे कि वो उनको ये याद आ गया हो कि भाई के एल राहुल जो है उनका ईयरफोन लेके चले गए हैं, तो भैया तू चल मैं आया वाली कंडीशन यहाँ दिख रही थी। साढ़े सात ओवर के बाद भारत का स्कोर तीन विकेट खोकर चालीस रन था। संकट की इस घड़ी में भारत को कप्तान Virat Kohli से काफ़ी उम्मीदें थीं, क्योंकि उनने और ऋषभ पंत ने मिलकर ही पाकिस्तान के खिलाफ थोड़ा सम्मानजनक स्कोर बना, बनाया था, लेकिन वो भी आयाराम गैराम ही साबित हुआ। Virat Kohli इससे पहले की जम पाते इस सोढ़ी की गेंद पर ट्रेंट बोल्ट ने उन्हें साफ लपक लिया। Virat Kohli सत्रह गेंदों का सामना कर केवल नौ रन ही बना सके, मतलब पचास परसेंट स्ट्राइक रेट के आसपास खेल कर गए। जब कोहली आउट हुए तब भारत का स्कोर चार विकेट पर अड़तालीस रन था। Virat Kohli के बाद New Zealand ने ऋषभ पंत का शिकार किया। पंत उन्नीस गेंदों पर बारह रन बनाकर गए, उन्हें ट्रेंट बोल्ट ने बोल्ड कर दिया। तमाम आलोचनाओं के बावजूद टीम अपनी जगह बनाने में कामयाब रहे। हार्दिक पंड्या ने पारी संभालने की बहुत कोशिश करी, लेकिन New Zealand के गेंदबाजों ने उन्हें खुलकर खेलने का मौका ही नहीं दिया। हमने अक्सर ऐसा देखा है कि इस तरह के जो फिनिशर्स रहते हैं, जो कि बल्ला चलाने के लिए खूब ज़्यादा जाने जाते हैं, वो एक समय के बाद इसी तरह फंस जाते हैं। यूसुफ पठान भी ऐसे ही फंसे थे। मतलब अगर आप उनको ओवर पिच बॉल ना दो, बैट टिप बॉल ना दो, शॉर्ट बॉल दो, तो वो संघर्ष करते नजर आते थे, बॉडी लाइन फेंको तो। चौरानवे रन पर छह विकेट खोने के बाद मैदान में रविंद्र जडेजा, शार्दुल ठाकुर थे। शार्दुल ठाकुर का भी खाता नहीं खुला था, बोल्ट की गेंद पर गुप्टिल के हाथों कैच हो गए। आखिरी में रविंद्र जडेजा ने उन गेंदों पर दो चौके और एक छक्के की मदद से छब्बीस रन और मोहम्मद शमी बिना कोई रन बनाए नाबाद रहे। मतलब New Zealand की गेंदबाजी की यहाँ पर तारीफ करनी होगी कि भैया उन्होंने बहुत ही दमदार गेंदबाजी करी थी और उसके सामने ये जो कोहली की टीम थी वो पस्त पड़ती हुई दिखाई दी। लेकिन आप यहाँ पर एक चीज़ और समझिए कि जिस प्रकार के twitter पे वो ट्रेंड्स चल रहे हैं, वो ट्रेंड्स आपको बताएंगे कि पब्लिक जो है वो बिल्कुल भी आपको इस मूड में नहीं मिलेगी कि नहीं यार ये जो चल रहा है ये गलत चल रहा है, या फिर आ, मतलब बिल्कुल भी टीम के फेवर में नहीं है इस समय। अब देखते हैं, जैसे ये आप पेज देखेंगे इसके ऊपर विराट ट्रेंड कर रहा है, पनौती ट्रेंड कर रहा है, बैन IPL ट्रेंड कर रहा है, सचिन भी उससे रिलेटेड ही कुछ होगा, तो ये कॉन्ग्रेचुलेशन India ट्रेंड कर रहा है। हम तो बैन IPL में घुस के देखते हैं कि भैया लोग क्या लिख रहे हैं। सबसे पहले BCCI PR team already started, ये युवराज सिंह और युजवेंद्र चहल का एक tweet है। Self belief India versus New Zealand, self belief की बात हो रही है यहाँ पर, एक जैसे tweet है। इसके आगे इन्होंने भी लिखा है कि भैया देखिए indian टीम कौन से पायदान पे बैठी हुई, स्कॉटलैंड के ठीक ऊपर, तो आर्ट कौन है और आर्टिस्ट कौन है ये बताया जा रहा है। Salary to our players advertisement not included, मतलब हमारे देश के प्लेयर्स की जो है सैलरी वो पर थ्री एटी सिक्स करोड़ है करीब करीब। भाई नंबर ऑफ प्लेयर्स भी तो देखो आप।
इन भाई साहब का ये इंटरव्यू है, काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है। Superstar Raj, let BCCI continue doing their own IPL, शायद IPL let us build a national cricket team under sports ministry, involve from a new new board when it comes to India. If this made you laugh then retweet it. देखिए लोग इसी को लेकर tweet कर रहे हैं, ये ऋषभ पंत है भैया, कॉन्ग्रेचुलेशन इंडिया, बस ऐड करवा लो इनसे और कुछ भी मत कराओ, मतलब खेलने के नाम पर तो पता नहीं क्या ही कर जाते हैं। Yasir Shah said that if BCCI wants them, I am ready to become Indian batting coach. Pakistan batting coach Rohit Sharma to do something special for Indian team. तो इस तरीके से लोग मतलब अधिकतर tweet कर रहे हैं और बात कर रहे हैं, और मैं क्या बताऊँ आपको, बस दिल तो सभी का टूटा ही है। तो भाई मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। यदि आप लोगों के पास भी कुछ कहने के लिए है तो वही मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।